दोस्तों, आप सभी को भी इंतज़ार है कि हरियाणा रोडवेज में नई बसें कब आएंगी, और आपने देखा भी होगा कि सोशल मीडिया पर भी कुछ जो फोटो हैं वो वायरल हो रही हैं, जो नई बस बनी है। हालांकि दोस्तों मैं बता दूं आपको, दो बसें तैयार की गई थी, एक तो टाटा की, एक लीलैंड की, अशोका लीलैंड की। दोनों बसें दोस्तों पास भी हो चुकी हैं आगे बढ़ने के लिए, लेकिन अब फ़िलहाल उन पर रोक लगा दी गई है। आखिर क्यों लगा दी गई है रोक, अगर जानना चाहते हैं तो वीडियो अंत तक जरूर देखना। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel Yogi smart में। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Yogi smart को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ में दिए गए बेल आइकन को दबा लें ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे विषय रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज़ Telegram Channel को ज्वाइन कर लें। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों ये कटिंग देख सकते हैं, ये कटिंग हमने Telegram Channel पर शेयर कर रखी है। आप हमारे Telegram Channel से अवश्य जुड़ें, क्योंकि हम सबसे पहले इन्फॉर्मेशन Telegram Channel पर शेयर करते हैं। और Telegram Channel का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। हमारे Telegram Channel का नाम है Yogi Smart. टेंडर की प्रक्रिया नहीं होने से रुक गया नई बसों का काम। दोस्तों हरियाणा में 400 अशोका लीलैंड की और 400 ही टाटा की नई बसें आनी थी, लेकिन दो बसें तैयार की गई थी, एक अशोका लीलैंड की, एक टाटा की, और उनको पास भी कर दिया गया है। वो जो बसें बनाई थी वो पास हो चुकी हैं, उनकी जो ट्रायल ली गई थी वो बिल्कुल सेफ थी। अब आगे जो चेचस आए हुए हैं एच आर में, क्या उन पर नई बसें जो हैं वो बढ़ने का कार्य क्यों रुक गया है? तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं दोस्तों, मानेसर में पास की गई परीक्षण में पास हुई अशोका लीलैंड की नई बसें बनाने का काम एक महीने बाद ही शुरू नहीं हुआ। बी एस सिक्स की नई तकनीकी वाली बारह मीटर लंबी चार सौ बसें हरियाणा रोडवेज एच आर सी में बनाने का काम शुरू होना था, लेकिन वो बंद हो गया है। आखिर टेंडर प्रक्रिया नहीं होने के कारण इन बसों को बुलाना शुरू नहीं किया जा सकता। वहीं कितने दिनों में टेंडर जारी होगा और कब इन बसों की प्रक्रिया आगे बढ़ेगी, अधिकारियों के पास भी अभी कोई जवाब नहीं है। हरियाणा परिवहन विभाग के बेड़े में 12 मीटर लंबी और 809 बसें हरियाणा रोडवेज की बसें शामिल की जानी थी, जिसमें 400 बसें अशोका लीलैंड की थी और 409 बसें टाटा कंपनी की थी। तो दोस्तों ये तो आप सभी को पता है कि 409 बसें तो इसमें टाटा की थी और 400 अशोका लीलैंड की थी, और इनकी जो टेंडर प्रक्रिया न होने के कारण इनका काम बंद हो चुका है। अभी तक अधिकारियों की ओर से कोई भी जवाब नहीं आया है कि कब तक इनके ऊपर बाड़ी लगने का कार्य दोबारा से शुरू किया जाएगा। तो दोस्तों ये आप सभी के लिए बड़ी बुरी खबर थी। अभी तक तो कुछ नहीं कह सकते दोस्तों, लेकिन परिवहन मंत्री ने ये कहा था कि मार्च तक बसें आनी स्टार्ट हो जाएंगी, लेकिन काम बंद होने के बाद अब तो कहाँ से आएंगी बसें, ये तो दोस्तों आप सभी को ही पता है। तो जैसे ही इस पर कोई अपडेट आती है तो दोस्तों हम तुरंत Telegram Channel पर शेयर करेंगे, इसलिए आप Telegram Channel से अवश्य जुड़ें और यूट्यूब चैनल Yogi Smart को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही जानकारी भरी वीडियो देखने के लिए।